नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sonu Singh और आप देख रहे हैं Sonu Singh PPT wale। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं MARKET SEGMENTATION। और MARKET SEGMENTATION आपने बहुत जगह पे पढ़ा होगा, MARKET SEGMENTATION नहीं तो STP analysis तो पढ़ा ही होगा, तो वही हम इस पूरी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो लास्ट देखना आप इस वीडियो को ताकि आप समझ पाओ क्या होता है MARKET SEGMENTATION। स्टार्ट करने से पहले आपने एसटीपी सुना होगा कि किसी भी मार्केट को सेगमेंट करना पड़ता है, उसको टारगेट करना पड़ता है, फिर उसमें Positioning बनानी पड़ती है अपनी, ठीक है। तो इस पूरी वीडियो में हम segmentation वाला पार्ट कवर करेंगे, उसका क्या मीनिंग होता है, क्या Bases होते हैं, क्या कैसा एक segmentation होना चाहिए और भी बहुत सारी चीज़ें एग्जाम्पल्स के साथ। तो स्टार्ट करते हैं कॉन्सेप्ट के साथ कि MARKET SEGMENTATION का मतलब क्या होता है। अभी मैं पढ़ने से पहले या कुछ भी दिखाने से पहले मैं बता देता हूँ MARKET SEGMENTATION होता क्या है। जैसे कि आप मान लो कोई भी आप मार्केटिंग कर रहे हो, आप किसी भी प्रोडक्ट को मार्केट में लेके आने वाले हो, तो उससे पहले आप उसकी ऑडियंस की तरफ देखोगे कि क्या इसकी ऑडियंस हो सकती है, ठीक है। तो जैसे कि मान लो आप मार्केट के अंदर परफ्यूम लेके आने वाले हो, तो मार्केट को आपको पहले सेगमेंट करना पड़ेगा कि मार्केट में कितने मेल्स हैं, कितने फीमेल्स हैं, क्या उनका एज है, उनकी लाइफस्टाइल क्या है, कैसा परफ्यूम वो पसंद करते हैं, कैसा वो पसंद नहीं करते हैं, है ना। ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। तो अगर मार्केट को आप इसी भी हिसाब से डिवाइड कर रहे हो ना कि कितने मेल्स हैं, कितने फीमेल्स हैं, क्या उनकी एज है, क्या कितना वो कमाते हैं, कितना महंगा वो खरीद सकते हैं, कितना सस्ता वो खरीद सकते हैं, अगर ये सारी चीज़ें आप डिसाइड कर रहे हो तो आप MARKET SEGMENTATION कर रहे हो, ठीक है, कि मार्केट को डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में डिवाइड कर रहे हो। अब पढ़ लेते हैं। In business market segmentation determines who is in your target market and who is not. जो भी आपका टारगेट मार्केट होने वाला है उसके अंदर कौन है और कौन नहीं है, वो MARKET SEGMENTATION हमें बताता है। When utilizing market segmentation, you look at all the people who could buy your product and decide how to break them up in groups that have similar needs, wants and demands characteristics. ठीक है, तो MARKET SEGMENTATION करते टाइम आप देखते हो कि वो कौन ऐसे लोग हैं जो आपका प्रोडक्ट खरीद सकते हैं, ठीक है, और कैसे उन लोगों को डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में आप डिवाइड कर सकते हो कि उनके सिमिलर नीड्स हो, उनके सिमिलर वांट्स हो, डिमांड कैरेक्टरिस्टिक्स हो। जैसे मान लो मैंने एक ग्रुप को डिवाइड किया, उसके अंदर जो जितने भी लोग हैं ना उस ग्रुप में, मान लो एक्स वाई जी नाम है ग्रुप का, उसके अंदर जितने भी लोग हैं वो मेरे प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं, उनकी एक जैसी पसंद है, एक जैसी नापसंद है, ठीक है। तो उसको ही MARKET SEGMENTATION बोलते हैं कि ग्रुप्स बनाना, मतलब लोगों के कि हाँ भाई इतने लोग इस ग्रुप में आते हैं, इतने लोग इस ग्रुप में आते हैं। जैसे कि मान लो आप कोई पर्टिकुलर मैगजीन बनाते हो तो आप लोकेशन के हिसाब से segmentation कर सकते हो कि जैसे मान लो रोहिणी में वो वाली मैगजीन बिकेगी कि नहीं बिकेगी, दिल्ली में वो वाली मैगजीन बिकेगी कि नहीं बिकेगी, मतलब दिल्ली में ही आ गया रोहिणी तो आ, दिल्ली में जनकपुरी एरिया में बिकेगी कि नहीं बिकेगी, ठीक है। तो ऐसे लोकेशन के हिसाब से सेगमेंट कर सकते हो। दिल्ली कैंट में अलग हो सकता है बिल्कुल बायर्स का वो ग्रुप, ठीक है।
When you do this, you are able to communicate with different groups using different messages and marketing techniques. बिल्कुल सही बात है। अगर आपने एक बार टारगेट मार्केट सेट कर लिया या MARKET SEGMENTATION कर लिया, आपने ग्रुप्स बना लिए कि हाँ भाई इस ग्रुप में ये लोग रहते हैं, इस ग्रुप में ऐसी पसंद वाले लोग रहते हैं, तो आप उनके हिसाब से अपनी मार्केटिंग टेक्निक्स को यूज़ कर पाओगे। ठीक है, जैसे मान लो मैगजीन का एग्जांपल लो, अगर दिल्ली कैंट में आपको मैगजीन बेचनी है तो आप वहाँ के लोगों को उनके हिसाब से समझा पाओगे, क्योंकि दिल्ली कैंट में पढ़े लिखे लोग रहते हैं। ठीक है, तो वहाँ पे उनके हिसाब से उनको समझा पाओगे। रोहिणी में पढ़े लिखे लोग रहते हैं तो उनके हिसाब से उनको मार्केटिंग टेक्निक यूज़ करके समझा पाओगे। अब वही आप मान लो कि नीचे के एरिया में कहीं मान लो सीलमपुर वगैरह में बेचते हो तो वहाँ पे कम पढ़े लिखे लोग हैं, अगर मान लो कम पढ़े लिखे लोग हैं तो उसी हिसाब से उनको मार्केटिंग करनी पड़ेगी जो मार्केटर्स हैं। तो उसके लिए पहले आपको सेगमेंट करना पड़ेगा, तभी तो आपको पता चलेगा कि हाँ भाई इतने सारे एरिया हैं, उस हिसाब से ग्रुप बनाना है। तो ये तो हो गया concept. An ideal market segment is, अब मार्केट सेगमेंट होना कैसे चाहिए? सबसे फर्स्ट है Measurable, कि इतना भी बड़ा मत बनाओ कि उसको मेजर ही ना कर पाओ। ऐसे मार्केट सेगमेंट बनाओ जैसे कि मान लो आपने बना दिया एज के हिसाब से, इनकम के हिसाब से बना दिया, लोकेशन के हिसाब से बना दिया, तो अब ये Measurable है, ये पता रहता है हमें भाई ये सारी चीज़ें, इसको मेजर करके हम कोई ना कोई कंक्लूजन निकाल सकते हैं। तो मार्केट सेगमेंट Measurable होना चाहिए। Market segment should be large enough to earn profit. ऐसा भी ना हो कि बहुत ही ज़्यादा छोटा बना दिया, ठीक है, मान लो कि एज के हिसाब से बना दिया और बैठ गए हम, हाँ भाई इतने एज है, भाई उसके हिसाब से आप प्रॉफिट नहीं अर्न कर पाओगे। आपको नहीं पता कि वो कौन सी लोकेशन में कौन सी एज के बंदे रहते हैं, कौन सी लोकेशन में क्या, या वो उनकी इनकम कितनी है, या बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं पता है, वो सारा डेटा नहीं है आपके पास, तो आप प्रॉफिट वहाँ से नहीं बना पाओगे। ठीक है, तो इतना बड़ा होना चाहिए कि हमारे प्रॉफिट वहाँ से निकल जाए, या हम कोई कंक्लूजन लेके उनको मार्केटिंग करके उनको प्रोडक्ट वो बेच पाएँ। मार्केटिंग या market segment should be stable, not going to vanish after short time. ठीक है, मार्केट सेगमेंट ऐसा होना चाहिए कि वो Stable रहे कुछ साल तक, तो एक साल तो कम से कम रहे वो वहाँ पे। जैसे मान लो आपने आ, कुछ मार्केट सेगमेंट बनाया कि इतने इनकम ग्रुप के बंदे यहाँ पे रहते हैं, तो ऐसा ना हो कि भाई दो दिन बाद वो उधर कहीं और चले जाएँ और दो दिन बाद वो कहीं और आ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए, वो Stable होना चाहिए मार्केट सेगमेंट आपका। It should be reachable by your marketing strategies. ठीक है, आप मार्केट सेगमेंट एक बार बना दोगे तो आप उसी हिसाब से मार्केटिंग strategies बना पाओ, ऐसा मार्केट सेगमेंट आपका होना चाहिए कि आपको पता है कि हम आपकी ये मार्केटिंग strategies हो सकती हैं, तो उस हिसाब से आप अपना मार्केट सेगमेंट बना सकते हो। Homogeneous and respond similarly to your marketing strategies. और जो मार्केट सेगमेंट आप बनाओ ना, जो बायर्स के आप ग्रुप बनाओ या जो पीपल के ग्रुप बनाओ, वो homogenous होना चाहिए, एक दूसरे से डिफरेंट नहीं होना चाहिए। जैसे मान लो आपने एक ग्रुप बनाया, उसके अंदर ऐसे भी लोग हैं जो आ, बहुत ज़्यादा हार्ड कॉफ़ी पसंद करते हैं और ऐसे भी लोग हैं जो बस दूध पसंद करते हैं, जो कॉफ़ी पसंद ही नहीं करते, तो वो आपका ग्रुप सही नहीं है। उसमें एक जैसे लोग होने चाहिए जो हार्ड कॉफ़ी ही पसंद करते हैं। ठीक है, ये एग्जाम्पल था एक कि उसमें homogenous समांतर लोग होने चाहिए और मार्केटिंग strategies के हिसाब से सिमिलर रिस्पॉन्स आना चाहिए उनका।
ऑलराइट, तो ये तो हो गया ideal market segment कैसा होना चाहिए। अब आते हैं basis for segmenting consumer market. अब आपने बोल तो दिया कि हाँ भाई ग्रुप बना रहे हैं कंज्यूमर्स के, या जो भी मार्केट है उसमें बहुत सारे हम ग्रुप्स बना रहे हैं, किस बेसिस पे बना रहे हैं हम ग्रुप, किस बेसिस पे बना रहे हैं, तो वो चीज़ ये यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं। Marketers characterize their prospects into customer segment in order to keep their effort focused and effective. ठीक है, ये हम पढ़ते हुए आ रहे हैं अभी तक कि जो मार्केटर्स होते हैं वो कस्टमर सेगमेंट को कैरेक्टराइज कर देते हैं ताकि उनके जो एफर्ट्स या marketing strategies हैं या इफेक्टिवनेस है वो ज़्यादा अच्छी हो। When your prospects are grouped correctly, it's much easier to target specific group and tailor your effort for maximum impact. Below are the most common form of segmentation. अगर आपके प्रोस्पेक्ट्स या जो आपके बायर्स हैं वो अच्छे से ग्रुप हो रखे हैं ना, आपको पता है कि हाँ भाई ये ग्रुप इस बायर का है, अच्छे से आपने ग्रुपिंग कर रखी है, तो जो आपको जो Targeting वाला स्टेप होता है ना वो ईजी हो जाता है। आप किसी पर्टिकुलर ग्रुप को आराम से टारगेट कर सकते हो और उससे मैक्सिमम इम्पैक्ट ले सकते हो, ठीक है, अपने एफर्ट्स लगा के। तो यहाँ पे कुछ सेगमेंट के फॉर्म हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं वो? Geographic segmentation हो सकता है, demographic segmentation हो सकता है, psychographic segmentation हो सकता है और behavioral segmentation हो सकता है। ऑलराइट, तो ये चार तरीके के segmentation हो सकते हैं, हो तो बहुत तरीके के सकते हैं, लेकिन चार जो बहुत कॉमन segmentation पाए जाते हैं वो होते हैं। The segmentation variable can be use singly और इन कॉम्बिनेशन। अब इन segmentation को आप एक एक करके भी यूज़ कर सकते हो और कंबाइन करके भी यूज़ कर सकते हो। जैसे जियोग्राफिक को कंबाइन कर दिया बिहेवियरल के साथ। जियोग्राफिक मतलब कि रोहिणी में कितने लोग रहते हैं और उनका बिहेवियर कैसा है, ठीक है। तो ऐसे जियोग्राफिक और बिहेवियर को कंबाइन कर सकते हो या किसी भी दो या तीन को कंबाइन कर सकते हो आपस में। तो ये चार तरीके के segmentation होते हैं, इसको वन बाय वन हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे। ऑलराइट, सबसे पहला आ गया geographic segmentation. Geographic segmentation calls for diving the market into different geographical units. ठीक है, Geographic segmentation जो मार्केट होता है उसको जियोग्राफिक यूनिट्स के बेसिस पे डिवाइड करता है, जैसे कि लोकेशन वगैरह हो गई, ठीक है, Geographic यूनिट मतलब लोकेशन, और उसमें क्या क्या हो सकता है, such as nations, state, region और अ फ्यू जियोग्राफिक एरिया। अब इसमें राष्ट्र हो सकता है, राज, राज्य हो सकता है, किसी राज्य के बेसिस पे डिवाइड कर दिया, किसी क्षेत्र के बेसिस पे या एरिया वगैरह के बेसिस पे डिवाइड कर दिया, ठीक है, तो उस बेसिस पे डिवाइड कर सकता है। जैसे मान लो पूरी कंट्री को डिवाइड करना है, आप अब मान लो इंटरनेशनल मार्केट हो तो आप यूएस का मार्केट आपका अलग होगा, इंडिया का मार्केट आपका अलग होगा। अगर आप नेशनल मार्केट हो, इंटरनेशनल मार्केट नहीं हो या इंटरनेशनल बिजनेस नहीं हो, अगर आप इंडिया में ही बिजनेस करते हो तो इंडिया में बहुत सारी जियोग्राफिक लोकेशन है जिसके हिसाब से आप अपने टारगेट कस्टमर्स को ग्रुप कर सकते हो या सेगमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे पिक्चर में भी दिया हुआ है, Geographic segmentation के अंदर आ गया location, time zone, climate and season, cultural preferences, language, urbanicity.
ठीक है, तो ये छह चीज़ें आ सकती हैं इसके अंदर। लोकेशन ही, लोकेशन स्पेसिफिक नहीं होता है ये, बस ये टाइम जोन भी हो सकता है। जैसे कि लोकेशन एक जगह पे टाइम कुछ और है, एक जगह पे कुछ और है। क्लाइमेट और सीजन के हिसाब से सर्दियों में कुछ और कपड़े बेचोगे आप, गर्मियों में कुछ और कपड़े बेचोगे। ठीक है, तो सर्दियों वाला जो segmentation है वो अलग होगा, गर्मियों वाला segmentation अलग होगा अगर आप सीजनल क्लोज कर रहे हो तो सेल। कल्चरल प्रेफरेंसेस भी हो सकते हैं इसके अंदर। इसके अंदर लैंग्वेज भी हो सकती है कि एक जगह पे दूसरी लैंग्वेज बोली जाती है। जैसे कि मान लो कि बिहार में अगर आप पंजाबी गाने चलाओगे तो नहीं बिकेंगे पंजाबी गाने वहाँ पे, वहाँ पे भोजपुरी सॉन्ग्स ही बिकेंगे बिहार में। अगर आप पंजाब में इंग्लिश सॉन्ग चलाओगे तो ले लेंगे वो लोग, कोई वो दिक्कत नहीं होती, लेकिन भोजपुरी उनको समझ में नहीं आएगी या गढ़वाली उनको समझ में नहीं आएगी। ठीक है, तो इसलिए लैंग्वेज के बेसिस पे भी हो सकता है, अर्बनासिटी के बेसिस पे भी हो सकता है कि वहाँ के जो लोग रहते हैं वो कितने अर्बन हैं, कितने कितने रूरल हैं, मतलब समझ रहे हो कि गाँव वाला एरिया है कि शहर वाला एरिया है, उस हिसाब से उनकी लाइफस्टाइल वगैरह होती है। तो Geographic Segmentation के अंदर ये सब चीज़ें आ सकती हैं। इसका एक एग्जाम्पल होता है कि जो कंपनीज होती हैं वो लोकेशन के हिसाब से अपने प्रोडक्ट्स को बनाती हैं। ठीक है, अब तक तो ये पढ़ा हमने। तो इसका एक एग्जाम्पल है McDonald's is the world's biggest restaurant chain with over thirty seven thousand restaurants in more than one twenty markets. ठीक है, तो मैकडोनल्ड्स का एग्जाम्पल ले रहे हैं। The fast food chain divides its target market into segments by country, region and cities, then customize the menu by local preference. जो मैकडोनल्ड्स का मेन्यू है ना, वो कंट्री के बेसिस पे डिवाइड कर सकती है, वो रीजन्स के बेसिस पे, सिटीज़ के बेसिस पे डिवाइड कर सकती है। तो मेन्यू हर जगह सेम नहीं होता है। मैकडोनल्ड्स का कहने वाली बात ये है। जैसे कि आप, आप यूएस में जाके मैकडोनल्ड्स देखो तो वहाँ पे प्राइसेस अलग होंगे, वहाँ पे मेन्यू अलग होगा। आप इंडिया में देखो तो मेन्यू अलग होगा। अगर आप दिल्ली में देखते हो तो मेन्यू अलग होगा। अगर आप किसी बाहर किसी सिटी में जाके देखते हो तो मेन्यू अलग होगा मैकडोनल्ड्स का। इसका एक एग्जाम्पल है, instead of trying to sell a Big Mac, a beef burger in India and affecting the local sentiment, they introduce the Maharaja Mac, a variation of Big Mac but without pork और बीफ। अब इंडिया में अगर बीफ सेल करेंगे वो तो ठीक है, वो माना नहीं जाएगा, वो अच्छा नहीं माना जाएगा, क्योंकि इंडिया में गाय को माता माना जाता है। ठीक है, तो इसलिए जो मैकडोनल्ड्स हैं वो इंडिया में बिग मैक लेके आया, उसका एक सब्सटीट्यूट लेके आया, जो बाहर बिग मैक बेचता था उसका सब्सटीट्यूट महाराजा मैक लेके आया, वो चिकन वगैरह का होता है। ठीक है, उसमें बी को बीफ और पोर्क नहीं यूज़ किया जाता। तो कहने की बात यही है कि लोकेशन के हिसाब से आप अपनी मेन्यू को या अपने प्रोडक्ट्स को बेचोगे। सेकेंड है Demographic Segmentation. अब अपने जियोग्राफिक तो पढ़ लिया कि लोकेशन के हिसाब से होता है, डेमोग्राफिक क्या होता है? Demographic segmentation groups customers and potential customers together by focusing on certain traits such as age, gender, income, occupation, family status. ठीक है, तो इसके अंदर ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, एज आ जाता है, जेंडर आ जाता है, एथनिसिटी आ जाती है, religion, level of education, occupation, income, family structure. ठीक है, एथनिसिटी जातीयता भी होती है, इसको हिंदी में जातीयता बोलते हैं, जो भी जातिवाती होती है।
कि किस जाति से आप बिलोंग करते हो, रिलीजन का मतलब होता है धर्म, कि किस धर्म से आप बिलोंग करते हो। जैसे मान लो कि एक एग्जाम्पल होता है कि जैसे कि जाति में आ गया हिंदू हो, आपकी मुस्लिम हो, मुस्लिम के अंदर भी धर्म होते हैं, हिंदू में भी फिर अलग अलग आ गया कि आप बनिया हो कि आप क्या हो, राजपूत हो, ठाकुर हो, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो उसके हिसाब से भी आप demographic segmentation कर सकते हो। तो कुल मिला के बात यह है कि अपने कस्टमर्स को इस तरीके से ग्रुप करो कि वो डेमोग्राफिक के हिसाब से ग्रुप हुए। मान लो किसी एज के हिसाब से चौबीस चौबीस से तीस साल के बंदे अलग हो सकते हैं, आठ से अट्ठारह साल के बंदे या आठ से बीस साल के बंदे अलग हो सकते हैं, जेंडर मेल इतने हैं, फीमेल इतने हैं, अदर्स इतने हैं, इनकम ग्रुप की ज़्यादा कमाने वाले पैंतीस हज़ार से ज़्यादा कौन कमाता है, पैंतीस हज़ार से कम कौन कमाता है, उस हिसाब से आप टारगेट कर सकते हो कस्टमर्स को पहले सेगमेंट करके, ठीक है। उनकी ऑक्यूपेशन क्या है, उनका फैमिली स्टेटस क्या है। ऑलराइट, तो कुल मिला के बात यही है कि आप segmentation जब कर रहे हो, जब आप कस्टमर्स को देख रहे हो, अपने टारगेट कस्टमर्स को देख रहे हो, तो उनको डेमोग्राफिक कैरेक्टरिस्टिक्स के बिहाफ पे देख रहे हो कि उनकी एज क्या है, उनका इनकम क्या है, उनकी जेंडर क्या है, एक्सेट्रा। इसका एक एग्जांपल हो सकता है फॉर अ यंगर डेमोग्राफिक, बारह से चौबीस साल के लिए Snapchat and Instagram are the best channels. अब स्नैपचैट और इंस्टाग्राम पे सबसे ज़्यादा लोग जो हैं बारह से चौबीस साल के लोग होते हैं, लेकिन ट्विटर पे अगर देखा जाए तो पच्चीस से चौंतीस साल के लोग पाए जाते हैं। तो यहाँ पे डेमोग्राफिक चीज़ समझ रहे हो कि क्या है कि एज के हिसाब से demographic segmentation की हुई है कि बारह से चौबीस साल के लिए इंस्टाग्राम और स्नैपचैट को ज़्यादा पुश किया जाता है, लेकिन ट्विटर को पुश किया जाता है पच्चीस से चौंतीस साल के लिए। ऐसा नहीं है कि छोटे लोग ट्विटर पे अकाउंट नहीं बना सकते हैं, अठारह साल का हूँ या उन्नीस साल का हूँ तो मैंने अकाउंट बना, मैं अकाउंट बना सकता हूँ, लेकिन ज़्यादातर जो लोग पाए जाते हैं वो पच्चीस से चौंतीस साल के लोग पाए जाते हैं। तो अगर आप segmentation कर रहे हो तो आपको ये चीज़ देखनी है कि बारह से चौबीस साल के जो लोग हैं वो क्या चीज़ यूज़ कर रहे हैं ज़्यादा, या कितने लोग हैं जो ये चीज़ यूज़ कर रहे हैं, और जो बड़े लोग हैं पच्चीस से चौंतीस साल के हैं वो कितनी क्या चीज़ यूज़ कर रहे हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए segmentation करते टाइम। थर्ड आ जाता है Psychographic segmentation. साइकोग्राफिक का मतलब होता है कंज्यूमर्स को स्टडी करना उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स या साइकोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे। साइकोलॉजिकल मतलब वैल्यूज़, उनके डिज़ायर्स, वो क्या सोचते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है, क्या उनकी हॉबीज़ हैं, क्या उसकी पर्सनैलिटी है, क्या बिलीव्स हैं, ये सारी चीज़ें। तो पढ़ते हैं यहाँ पे। In psychographic segmentation, buyers are divided into different groups on the basis of lifestyle और पर्सनैलिटी। कि उनकी लाइफस्टाइल कैसी है, वो करते क्या हैं, या उनकी पर्सनैलिटी कैसी है, ठीक है। कि अगर मान लो कि मेरी पर्सनैलिटी है कि मैं हर हफ्ते बाल कटवाने जाता हूँ, ठीक है, इस तरीके का मेरा पर्सनैलिटी है भाई कि मैं हर हफ्ते बाल कटवाने जाता हूँ, हर हफ्ते मैं बियर्ड बनवाने जाता हूँ, तो ये मेरा साइकोग्राफिक है, ये मेरा सोचने का तरीका है। अगर नहीं भी बनवाऊंगा तो मेरे को कुछ होगा नहीं, लेकिन मैं ये करता हूँ तो मैं करूँगा, ये हॉबी है मेरी।
People within same demographic group can exhibit very different psychographic profiles. बिल्कुल सही बात है। अगर आपने demographic segmentation कर ली, मान लो कि एज है 18 से 24 साल के कुछ एक ग्रुप बना लिया आपने, ठीक है, 18 से 24 साल के सारे लोग हैं उस ग्रुप में, लेकिन वो लोग अलग पर्सनैलिटी के हो सकते हैं, वो लोग अलग लाइफस्टाइल के हो सकते हैं। किसी को बैडमिंटन पसंद हो सकता है, किसी को क्रिकेट पसंद हो सकता है, किसी को गाना पसंद हो सकता है, किसी को नाचना पसंद हो सकता है। तो ये उनके साइकोग्राफिक्स होते हैं या उनके साइकोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। Here we might look at customers and define them by their personality trait, hobbies, life goals, values, beliefs, lifestyles. तो ये सारी चीज़ें हैं जिसके बेसिस पे हम जो कस्टमर्स हैं उनको डिवाइड कर सकते हैं। इसका एक एग्जांपल लो, अगर शू मैन्युफैक्चरर है उसको segmentation करनी है तो वो देखेगा ना कि कितने एथलीट्स हैं भाई मेरे मार्केट में, कितने ऑफिस गोअर्स हैं, कि कितने लोग ऑफिस जाते हैं, कितने स्टूडेंट्स हैं, उस हिसाब से वो जूते बनाएगा। Dividing groups according to customers whose lifestyle revolves around cycling or running, those individuals who prefers formal shoes and similar other segmentation. ठीक है, तो वो उस हिसाब से डिवाइड करेगा कि भाई जो लोग साइकिलिंग और रनिंग ही करते हैं तो उनके लिए अलग स्पोर्ट्स शूज़ बनाने पड़ेंगे, जो लोग फॉर्मल, जो ऑफिस गोअर्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए फॉर्मल शूज़ बनाने पड़ेंगे। इसी हिसाब से अदर segmentation हो सकती है। This way the manufacturer can produce shoes that cater to every lifestyle. ठीक है, तो इस हिसाब से जो मैन्युफैक्चरर है वो ऐसे शूज़ बना सकता है जो हर एक लाइफस्टाइल को कैटर कर सकते हैं। फोर्थ होता है Behavioral segmentation. अब Behavioral segmentation में क्या आता है? Behavioral segmentation refers to a process in marketing which divides customers into segment depending on their behavioral patterns while interacting with a particular business or website या प्रोडक्ट। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि उनका क्या रिएक्शन है किसी एक प्रोडक्ट के प्रति या किसी एक वेबसाइट या बिजनेस के प्रति। जैसे मान लो अगर मैं कोलगेट बोलता हूँ तो आपके मन में सबसे पहले क्या आता है? टूथपेस्ट आता है कोलगेट का। भाई क्यों? कोलगेट तो ब्रश भी बनाती है, कोलगेट तो क्या बोलते हैं माउथ वॉश भी बनाती है, कोलगेट तो बहुत सारी चीज़ें बनाती है, तो आपके मन में टूथपेस्ट ही क्यों आया? ठीक है, तो ये आपका बिहेवियर है उस ब्रांड के प्रति या उस बिजनेस के प्रति। अगर मैं नूडल्स बोलता हूँ तो आपके दिमाग में मैगी आता है, क्यों आता है भाई? नूडल्स तो ये भी नूडल्स भी होते हैं, नूडल्स तो जो बाहर मिलती हैं चाउमीन उसको भी नूडल्स भी बोलते हैं। तो ये Behavioral segmentation होता है कि एक ब्रांड के प्रति क्या बिहेवियर है किसी कस्टमर का या उसका बाइंग पैटर्न कैसा है। कि अगर आपके घर में मान लो टाटा नमक आता है तो आप हर महीने टाटा नमक ही ले रहे हो कि आप पतंजलि का नमक भी यूज़ कर रहे हो या कोई और ब्रांड भी ट्राई कर रहे हो। तो ये सारा Behavioral segmentation के अंदर आ जाता है। This segmentation could include grouping customers by their attitude toward your product, brand or service. तो इन सेगमेंट्स को ग्रुप कर सकते हैं किस किस तरीके से कि किसी कस्टमर का एटीट्यूड क्या है आपके प्रोडक्ट, ब्रांड और सर्विस को यूज़ करने का या आपके ब्रांड और सर्विस के प्रति। ठीक है, जैसे कि हमारे दिमाग में क्या होता है, बीएमडब्ल्यू सुनते हैं तो आपको क्या समझ में आता है कि वो लग्जरी कार्स हैं भाई।
उसी में आप मारुति सुन लेते हो या ऑल्टो सुन लेते हो तो आप सोचते हो कि हाँ ठीक ठाक कार है, जो ज़्यादा पैसे नहीं कमाते वो ये कार चलाते हैं, ठीक है, ये आपके दिमाग में आता है ऑटोमेटिकली। तो उस प्रोडक्ट के प्रति या उस ब्रांड के प्रति या उस सर्विस के प्रति आपका क्या एटीट्यूड है, वो Behavioral Segmentation में आता है। Their use of your product और सर्विस, कि आप उनका प्रोडक्ट कितना फ्रिक्वेंटली यूज़ कर रहे हो। Their overall knowledge of your brand and your brand's products. अब आपको कितना पता है कि हिंदुस्तान यूनिलीवर के कितने प्रोडक्ट्स हैं, मतलब एक तरह से आपकी नॉलेज कितनी है उस ब्रांड के प्रति, कि आपको कितना पता है उस ब्रांड के प्रोडक्ट्स के बारे में, ये भी Behavioral Segmentation आता है। Their purchasing tendencies such as buying on special occasions like birthday और हॉलीडे ओनली एक्सेट्रा। अब मान लो कि आप केक मंगाते हो, केक आप बस बर्थडे पे ही मंगाते हो, ऐसा नहीं है कि आप रोज़ रोज़ केक मंगा के खाते हो, घर में खाना नहीं बन रहा है केक मंगा के खा रहे हो, खाने की जगह डिनर में क्या हो रहा है केक चल रहा है भाई, ऐसा नहीं होता। आप किसी ना किसी पर्टिकुलर ओकेजन पे मंगाते हो वो चीज़ें। जैसे मान लो आप मिठाइयाँ मंगाते हो, मिठाइयाँ दिवाली में सबसे ज़्यादा मंगाई जाती हैं, ठीक है, उस हिसाब से आप ग्रुप कर सकते हो। जैसे मान लो आप कहीं बाहर जा रहे हो तो आप नए नए कपड़े मंगाते हो, आप किसी शादी में जा रहे हो तो आप कपड़े मंगाते हो, ठीक है, तो ये किसी स्पेशल ओकेजन पे मंगाने वाली चीज़ है, उसके हिसाब से भी आप सेगमेंट कर सकते हो किसी मार्केट को। अब यहाँ पे आगे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ये लास्ट स्लाइड है, टाइप्स ऑफ Behavioral Segmentation, कि Behavioral Segmentation कितने तरीके के हो सकते हैं। फर्स्ट हो सकता है segmentation based on purchase and usage behaviour, कि पैटर्न कैसा है आपका किसी भी प्रोडक्ट को यूज़ करने का। जैसे मान लो कि जैसे मैंने नमक वाला एग्जाम्पल लिया कि अगर आपके घर में हर महीने टाटा नमक ही आ रहा है तो आपका पैटर्न बहुत सही है कि हाँ भाई आप एक ब्रांड पे टिके हुए हो, आप नहीं हिल रहे हो, ठीक है, तो आपका एक अलग ग्रुप बन जाएगा कि हाँ भाई ये भाई ये ब्रांड से नहीं हिलता है, ये बहुत लॉयल कस्टमर है। और अगर आपका पैटर्न चेंज होता है, अगर आप अगले महीने पतंजलि मंगाते हो, फिर टाटा मंगाते हो, फिर पतंजलि मंगाते हो, तो आपका बिहेवियर चेंज हो रहा है उस ब्रांड के प्रति, ठीक है। सेकंड होता है ओकेजन और टाइमिंग बेस्ड Segmentation. जैसे कि बताया था कि दिवाली वाले दिन क्या होता है, मिठाइयाँ ज़्यादा आती हैं। जैसे मान लो कोई त्यौहार है तो उस दिन मिठाइयाँ आ रही हैं, मतलब ओकेजनली आप कोई चीज़ मंगा रहे हो, ठीक है। जैसे मान लो कि ओकेजन क्या हो गया कि कोई बर्थडे आ गया तो आप केक मंगा रहे हो, तो उसके बेसिस पे Segmentation हो सकता है, ठीक है। जैसे कि मान लो कोई एक ग्रुप ऑफ कस्टमर है, क्या होता है कि कोई एक पर्टिकुलर ओकेज़न आता है, मान लो न्यू ईयर आता है, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग बाहर जाते हैं या क्या बोलते हैं कपड़े ऑर्डर करते हैं बहुत सारे, तो जो कपड़े वाली ब्रांड है वो उस कस्टमर को टारगेट कर सकती है या उस कस्टमर का ग्रुप बना सकती है कि हाँ भाई ये लोग जो है न्यू ईयर वाले दिन कपड़े ऑर्डर करते हैं, ठीक है। तो ओकेजनल या टाइमिंग बेस्ड Segmentation भी आप बना सकते हो। थर्ड होता है बेनिफिट सॉर्ट Segmentation. अब इसका मतलब क्या हो गया कि जो कस्टमर्स जो हैं वो जो भी आपके प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं तो वो क्या देख रहे हैं आपके प्रोडक्ट में या क्या उनको बेनिफिट मिल रहा है, उस चीज़ का आप Segmentation कर सकते हो कि उस बेनिफिट पे आप फोकस कर सकते हो, ठीक है। कि आपके जो उनको आपके प्रोडक्ट से क्या यूनिक वैल्यू मिल रही है। जैसे कि मान लो टूथपेस्ट है, टूथपेस्ट आप बनाते हो, अगर कस्टमर टूथपेस्ट कर रहा है बस वो कैविटी मिटाने के लिए तो उसका अलग वैल्यू हो सकता है। अगर वो कस्टमर टूथपेस्ट कर रहा है अच्छी स्मेल के लिए या अच्छी ब्रीदिंग के लिए तो वो उसका अलग हो सकता है। अगर वो टूथपेस्ट कर रहा है क्योंकि वो सबसे ज़्यादा महंगा है तो उसका अलग हो सकता है। ठीक है, तो इस हिसाब से वो बेनिफिट सॉर्ट segmentation हो सकता है कि वो क्या आपके प्रोडक्ट में देख रहे हैं, उस चीज़ को आप टारगेट कर सकते हो। फोर्थ होता है segmentation based on customer loyalty. अब आप कस्टमर की लॉयलिटी देख सकते हो कि आप आप ऐसा ग्रुप बना सकते हो कि कस्टमर आपके ब्रांड के प्रति कितने कस्टमर जो हैं लॉयल हैं, कि आपको पता है कि हर महीने वो प्रोडक्ट वो खरीदेंगे ही खरीदेंगे। तो आप उनके लिए क्या कर सकते हो, रिवॉर्ड प्रोग्राम्स ला सकते हो, नंबर ऑफ परचेजेस देख सकते हो उनके कितने हैं, है ना, और अलग-अलग एडवर्टाइजिंग टेक्निक्स ला सकते हो, अलग-अलग सेल लेके आ सकते हो, इवेंट्स लेके आ सकते हो उनके लिए, उन कस्टमर्स के लिए। बस क्या होता है कि कई बार क्या होता है ना कि जैसे मान लो मैं रेगुलर स्विगी से कुछ ना कुछ ऑर्डर कर रहा हूँ, लेकिन अगर मैंने ऑर्डर करना बंद कर दिया एक महीने के लिए, तो भाई स्विगी के स्विगी के कितने सारे मेल आने लग जाते हैं कि हाँ भाई वी आर मिसिंग यू, आपके लिए नया कूपन, वी मिस यू, ऐसे ऐसे करके आ जाता है ना। तो यही चीज़ होती है segmentation करने के लिए कि आप लॉयल कस्टमर्स को देख सकते हो सेगमेंट के ज़रिए कि ये सेगमेंट जो है लॉयल कस्टमर्स का है। अगर उस सेगमेंट में से कोई कस्टमर आपके आइटम को परचेज नहीं करता है तो आप स्पेसिफिकली उस कस्टमर को टारगेट कर सकते हो। ऑलराइट, तो यही था इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी परेशानी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have a nice day.